Hello friends, welcome to Sonam fashion. Boat neck blouse design बनाएंगे। blouse के बैक पार्ट की लंबाई ली है चौदह इंच, शोल्डर साढ़े छः इंच, आर्म होल साढ़े छः इंच, सीना साढ़े नौ इंच एंड कमर के लिए नौ इंच रखा है। गले की मार्किंग करेंगे तो गले की चौड़ाई रखेंगे हम यहाँ पर तीन इंच। गले की लंबाई के लिए दस इंच पर निशान लगाएंगे। नीचे की तरफ से भी गले की चौड़ाई हमें तीन इंच रखने हैं। इसके बाद ऊपर की तरफ से एक निशान लगाएंगे हम तीन इंच पर और इसे बोट नेक का शेप दे देंगे। इसके बाद नीचे का जितना भी गला बचा है उसका सेंटर लेंगे और दो इंच की चौड़ाई के लिए एक निशान लगाएंगे। अब इसी निशान से देखिए हमें इसे दोनों तरफ कुछ इस तरीके से ड्रॉ करना है। गले की मार्किंग हो चुकी है और इसी मार्किंग पर हम इसकी कटिंग कर लेंगे। इसे साइड में करेंगे। सबसे पहले हम मेन फैब्रिक लेंगे। मेन फैब्रिक के ऊपर हमें अस्तर को रखना है अच्छे से सेट करते हुए। इसे पिन लगाकर सिक्योर कर लेंगे और गले के किनारे हम एक सिलाई लगाएंगे। सिलाई हम यहाँ पर एक पैर या हाफ इंच का मार्जिन छोड़ते हुए लगाएंगे। मैंने यहाँ पर पेपर पेस्टिंग का यूज नहीं किया है, आप चाहें तो पेपर पेस्टिंग भी लगा सकते हैं। गले में सिलाई लगाने के बाद एक सिलाई हम इसमें नीचे कमर की तरफ लगाएंगे। इसके बाद देखिए जो भी एक्स्ट्रा कपड़ा होगा हमारा गले के अंदर का मेन फैब्रिक का, हम उसे कट करके निकाल देंगे। सारा एक्स्ट्रा कपड़ा कट करने के बाद हम इसमें छोटे-छोटे से कट लगाएंगे। और इसे पलटते हुए सीधा कर लेंगे। हमें कॉर्नर को अच्छे से निकाल लेना है सुई की हेल्प से। सेम इसी तरीके से हमें दूसरे साइड के कॉर्नर को भी अच्छे से सेट कर लेना है और इसे सीधा करके रखेंगे। अब देखिए इसके ऊपर हमें एक सिलाई और लगानी है फिनिशिंग के लिए। तो फिनिशिंग वाली सिलाई हम बिल्कुल गले के किनारे लगाएंगे। आप चाहें तो इसे आयरन करके भी अच्छे से सेट कर सकते हैं। सो देखिए गला हमारा बनके कंप्लीट हो चुका है। नीचे कमर के साइड भी हम इसमें फिनिशिंग की सिलाई लगा लेंगे।
इसे उल्टा करके रखेंगे और चारों तरफ से कवर करते हुए हम इसके ऊपर एक सिलाई लगा लेंगे। सिलाई के बाहर का जो भी एक्स्ट्रा कपड़ा है उसे कट करके निकाल देंगे। दूसरी साइड भी जो एक्स्ट्रा कपड़ा है सिलाई के बाहर का उसे भी कट करके निकाल देना है। शोल्डर के सामने से पलटते हुए हमें इसके ऊपर बैक टक्स की सिलाई लगा लेनी है। बैक टक्स की सिलाई हम ऊपर की तरफ चार से साढ़े चार इंच तक लगाएंगे। सेम इसी तरीके से हमें दूसरे साइड भी बैक टक्स की सिलाई लगा लेनी है। इसके बाद मैंने यहाँ पर एक डोरी ली है। डोरी को देखिए नीचे की तरफ जो डिजाइन है उससे दोनों साइड हमें एक एक इंच एक्स्ट्रा लेना है और इसी के साथ हमें देखिए डोरी को सेम लंबाई में सात पीस डोरी को कट कर लेना है। देखिए हम यहाँ पर सात पीस डोरी को कट किए हैं। अब सभी डोरी को हमें अच्छे से रखना है बराबर करते हुए इस तरीके से। इसके बाद लिया है मैंने यहाँ पर एक तीन इंच चौड़ी पट्टी। पट्टी को दोनों साइड से पलटते हुए एक बार और पलटेंगे और इसके ऊपर एक सिलाई लगा लेंगे। अब इस पट्टी को हम इन डोरियों के ऊपर रखेंगे कुछ इस तरीके से और इसे भी सुई धागा से या फिर सिलाई मशीन से सिलाई लगाते हुए अच्छे से पक्का कर लेंगे। एक्स्ट्रा पट्टी को कट कर देंगे। इसे साइड में करेंगे। अब हम लेंगे एक पेपर। पेपर को देखिए blouse के नीचे रखेंगे जो नीचे की साइड डिजाइन बनाया है और एज it is हम इसमें मार्किंग कर लेंगे। बाहर के साइड से एक इंच एक्स्ट्रा कट करेंगे पेपर को जो मार्किंग की है। अब इसके ऊपर देखिए हमें डोरी को रखना है जो हमने डोरी बनाकर कंप्लीट की है इस तरीके से। सबसे पहले हमें बीचों बीच सेंटर वाली डोरी को इस तरीके से सिल लेना है दोनों साइड से। डोरी को हमें ना ही ज़्यादा टाइट खींचना है और ना ही ज़्यादा लूज छोड़ना है। इसके बाद देखिए जो बाकी की डोरी है हमें इन्हें इस तरीके से अच्छे से एडजस्ट करते हुए रखना है और इसके ऊपर भी हम अच्छे से संभालते हुए सिलाई लगा लेंगे। ये देखिए कुछ इस तरीके से हमें कंप्लीट कर लेना है इसे। सेम इसी तरीके से हमें दूसरे साइड की डोरियों को भी अच्छे से इसी तरीके से एडजस्ट करते हुए रखना है और सिलाई लगा लेनी है।
एक्स्ट्रा डोरी को कट कर देंगे। अब लेना है हमें blouse को, और blouse में देखिए हमें नीचे की साइड से पेपर को रखना है इस तरीके से, और इसे देखिए हमें पिन लगाकर अच्छे से सिक्योर कर लेना है ताकि ये अपनी जगह पर फिक्स रहे। blouse के जो दो जो दो कॉर्नर हैं ऊपर के साइड के, हमें इन कॉर्नर को अच्छे से मिलाते हुए रखना है ताकि ये आपस में ज्वाइंट हो जाएं। अब देखिए हमें इसके ऊपर एक सिलाई और लगा लेनी है फिनिशिंग के लिए इस तरीके से, तो ये हमारी डोरी अच्छे से अटैच हो जाएंगी blouse में। मैंने पेपर पर लगी हुई डोरियों को अच्छे से अटैच कर लिया है। पिन को निकालेंगे, इसे उल्टा करेंगे और पेपर को अब हम रिमूव कर देंगे। जो भी एक्स्ट्रा डोरी है उन्हें हम कट करके निकाल देंगे। पेपर को हमें अच्छे से रिमूव कर देना है। इसे सीधा करते हुए रखेंगे। अब लगाएंगे हम इसमें गोल्डन कलर की लेस इसे डेकोरेट करने के लिए। सो देखिए लेस को हमें इस तरीके से गले के किनारे अटैच करना है। कॉर्नर के पास हमें लेस को थोड़ा सा मोड़ देना है, तो ये लेस हमारे गले के डिजाइन में अच्छे से बैठ जाएगी। सेम इसी तरीके से हमें संभालते हुए पूरे नेक में लेस को अच्छे से अटैच कर लेना है। इसी के साथ देख सकते हैं हमारा ये blouse का डिज़ाइन बनके कंप्लीट हो चुका है कुछ इस तरीके से। ऊपर के साइड हम इसमें एक सो बटन को रख देंगे। वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक तथा चैनल को सब्सक्राइब करें। धन्यवाद।